Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे HLL Lifecare Limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, साथ में फ्रेंड्स आप इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं, इन सभी बातों के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं इसके डिटेल नोटिफिकेशन के लिए। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि फ्रेंड्स वेरियस पोस्ट के लिए इनवाइट किया गया है। तो एक्सपीरियंस कैंडिडेट साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी आपके फ्रेशर कैंडिडेट हैं वो भी एलिजिबल होंगे। अब यहाँ पर एक वैकेंसी है अंडर फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें फ्रेंड्स आपके एजुकेटिव की वैकेंसी रहेगी। एक पोस्ट है एम फार्मा और एक साल का एक्सपीरियंस आपसे यहाँ पर रिक्वायर्ड किया गया है। इसमें फ्रेंड्स दो साल तक आपका अपॉइंटमेंट पीरियड रहेगा और चालीस हज़ार तक सैलरी आपको मिल सकती है। एज क्राइटेरिया चालीस साल आपका रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स जो एजुकेटिव है डिप्यूटी मैनेजर जो कि रेगुलेटरी अफेयर्स में रहेगा, सेम एम फार्मा और एक साल का एक्सपीरियंस आपसे रिक्वायर्ड किया गया है और दो साल का यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है। बीस से चालीस हज़ार सैलरी और चालीस साल आपका एज लिमिट रहने वाला है। डेप्यूटी मैनेजर मैकेनिकल में फ्रेंड्स एक पोस्ट है और बीई इन मैकेनिकल आपके पास होना चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहेगा। दो साल तक आपका यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है, चालीस साल एज क्राइटेरिया है, बीस से चालीस हज़ार सैलरी है। इसके बाद यहाँ पर कॉमर्शियल असिस्टेंट की वैकेंसी है, एक पोस्ट है, बीकॉम एमकॉम के साथ तीन साल का एक्सपीरियंस, दो साल का आपका कॉन्ट्रैक्ट, दस से बीस हज़ार रुपये सैलरी और चालीस साल की एज आपकी रहेगी। इसके बाद friends under training and development scheme जो कि तीन साल के लिए आपकी यहाँ पोस्टिंग होगी, जिसमें फार्मासिस्ट ट्रेनिंग की वैकेंसी है। बी फार्मा सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आपने किया हुआ है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। अठारह से पैंतीस साल एज क्राइटेरिया रहेगा, दस से ग्यारह और बारह आपको पर ईयर सैलरी मिलेगी। ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए बीएससी केमिस्ट्री या माइक्रोबायोलॉजी 60% मार्क्स के साथ फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। पिचासी सौ से पचानवे सौ आपकी सैलरी रहेगी और 18 से 35 साल एज क्राइटेरिया। आईटीआई ट्रेनिंग में फ्रेंड्स आईटीआई फीटर या इलेक्ट्रीशियन की 60% मार्क्स के साथ आपका पास आउट होना जरूरी है। फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, 8000 से 9000 रुपये सैलरी आपकी यहाँ पर रहेगी। एसएलसी ट्रेनिंग में फ्रेंड्स एसएलसी पास होना आपका यहाँ पर ज़रूरी है, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, पचहत्तर सौ से पिचासी सौ रुपये आपकी सैलरी यहाँ रहेगी। इसके बाद है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग जो कि एक साल के लिए रहेगा। Graduate engineer apprenticeship trainee BE BTech electrical या मैकेनिकल में दो पोस्ट रहेंगी, 18 से 35 साल आपका क्राइटेरिया रहेगा, 9000 रुपये स्टाइपेंड आपको मिलेगा। इसके बाद है diploma apprenticeship trainee, diploma in mechanical engineering या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, दो पोस्ट हैं, 18 से 35 साल एज क्राइटेरिया, 8000 रुपये स्टाइपेंड।
इसके बाद है ट्रेड अप्रेंटिसशिप आईटीआई फीटर या इलेक्ट्रीशियन में होना चाहिए। 12 पोस्ट हैं, छः हज़ार सात सौ पचास रुपये आपका यहाँ पर स्टाइपेंड रहेगा। तो ये इसकी वैकेंसीज की डिटेल्स हैं और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको इसके प्रिस्क्राइब्ड एप्लीकेशन फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना है, मतलब जमा करना है, सेंड करना है और साथ में फ्रेंड्स आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी आपको सेंड करने होंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो कैंडिडेट है उनकी पोस्टिंग आपको इस एड्रेस पर होगी जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर देखिए S C S T O B C को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग छूट मिल जाएगी। एज क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस इसके क्लोजिंग डेट पर काउंट किया जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको डिटेल वाइज यहाँ पर जो जानकारी है वो प्रोवाइड की गई है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको सेंड करने होंगे। इसमें फ्रेंड्स आपको कहा गया है कि अगर जो आप सेलेक्टेड होते हैं और आपको बुलाया जाता है पर्सनल इंटरव्यू के लिए तो अपना जो आंसर है या आप रिप्लाई देना चाहते हैं वो आप हिंदी भी चूज कर सकते हैं, हिंदी में दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका रिज्यूम और साथ में education qualification, experience, community certificate और आपके जो भी रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है वो आपको इस एड्रेस पर सेंड करनी है चौबीस बारह दो हज़ार बीस तक। और जिस एनवलप में आप इसे सेंड करेंगे उस पर पोस्ट अप्लाइड फॉर, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो भी आपको मेंशन करना होगा। तो ये जानकारी फ्रेंड्स आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले डाउनलोड करना है इसका ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और उसमें फ्रेंड्स आपको अटैच करने हैं आपके जो भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहे आप एसएलसी के लिए अप्लाई कर रहे हो, आप यहाँ पर ट्रेनिंग के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिर आप एजुकेटिव के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो जो भी आपसे रिक्वायर्ड मांगा गया है क्वालिफिकेशन, एलिजिबिलिटी कंडीशंस, उनको आपको अटैच करना है और इस दिए गए एड्रेस पर सेंड करना है चौबीस बारह दो हज़ार बीस तक। और आपकी जो भी डिटेल्स काउंट होंगी वो चौबीस बारह दो हज़ार बीस को ही काउंट की जाएंगी। अब बात करते हैं कि ये जानकारी आपको कहाँ मिलेगी। तो फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा jobrasta डॉट कॉम का, वहां पर आप जाएंगे, आपको मैंने यहां पर फुल डिटेल्स प्रोवाइड कर दी हैं और साथ में फ्रेंड्स आपको offline form, notification, website link सभी मिल जाएगा। या फिर फ्रेंड्स आप HLL की लाइफ केयर लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ सकते हैं कैरियर सेक्शन में और यहां पर आपको डिटेल मिल जाएंगी चौबीस बारह दो हज़ार बीस लास्ट डेट। और यहां पर देखिए आपको रिक्रूटमेंट डिटेल मिल जाएगी जो कि हमने अभी नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक किया, वो आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। या फिर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ब्लैंक एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा, मतलब इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको डाउनलोड करना है और इसी एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल करना है। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल फॉर्म है, ऑफलाइन फॉर्म है जो कि एम्प्लॉयमेंट के लिए निकाला गया है। अब यहाँ पर देखिए आपको दो पॉइंट दिए गए हैं कि सबसे पहले जो फॉर्म है ये block letters means capital letters में आप फिल करेंगे। इसके अलावा जो भी अप्रोप्रिएट ऑप्शन नहीं है, मतलब जो एप्लीकेबल ऑप्शन नहीं है आपके लिए, उस पर आप एन ए जरूर लिखेंगे।
इसके बाद है पोस्ट अप्लाइड फॉर, तो किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए सारे पोस्ट के जो पोजीशन के नाम है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई आप करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ यहाँ पर आपको चिपकानी है और ये छः महीने ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद कैपिटल लेटर्स में आपका जो नाम है पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपका फादर या हस्बैंड नेम आप लिखेंगे और उनका ऑक्यूपेशन लिखेंगे, मतलब वो क्या काम करते हैं। इसके बाद है एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, आपका पूरा communication address with pin number और आपका मोबाइल नंबर आप यहाँ एंटर करेंगे। आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो भी आप यहाँ फिल करेंगे और आप यहाँ मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। आपकी मेल आईडी ओपन जो है आप यहाँ पर लिखेंगे और ये ध्यान रखिएगा मोबाइल नंबर और मेल आईडी बिल्कुल एक्टिव एंड वैलिड होनी चाहिए। आपको यहाँ पर Aadhaar card number and PAN number देना है। आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड नंबर दीजिए, पैन कार्ड है तो पैन कार्ड भी दे सकते हैं, नहीं है तो आप एनए यहाँ लिख देंगे। कोशिश कीजिए दोनों ही आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकें। इसके बाद है age and date of birth, तो आपको यहाँ पर वर्ड्स एंड फिगर में लिखनी है। यहाँ पर आप फिगर में लिख सकते हैं कि आपकी डेट ऑफ बर्थ एक जनवरी या ये है, आप यहाँ पर इसको वर्ड में भी लिख सकते हैं और दोनों चीज़ आपको यहाँ एंटर करनी होगी। आपका स्टेट ऑफ डोमिसाइल क्या है, आपकी नेशनलिटी क्या है, आपका रिलीजन या कास्ट क्या है, आपका जेंडर क्या है, मेल या फीमेल, वो आप यहाँ एंटर करेंगे। इसके बाद है मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ देना है, मैरिड अनमैरिड, मदर टंग आपकी क्या है। इसके बाद आप कौन कौन सी लैंग्वेज जानते हैं, इंग्लिश, हिंदी या फिर कोई अदर लैंग्वेज भी जानते हैं तो आप वो भी दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप S C, S T, O B C, ex serviceman से बिलोंग करते हैं, नहीं करते हैं, नहीं करते हैं तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। कर, अगर करते हैं तो यस करके आप यहाँ पर उसको बता देंगे, एस सी से करते हैं, ओ बी सी से करते हैं, एक्स सर्विसमैन से करते हैं, दोनों से करते हैं तो ओ बी सी या एक्स सर्विसमैन, एस सी या एक्स सर्विसमैन आप ये डिटेल भी कर सकते हैं। पी एच कैंडिडेट आप है या नहीं है, आपका कोई रिलेटिव यहाँ पर काम करता है या नहीं करता है, करता है तो उसकी जानकारी आप यहाँ प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो आपको टेंथ से स्टार्ट करना है। टेंथ है, आईटीआई है, डिग्री है, डिप्लोमा है, पीजी डिग्री है, आपके पास जो भी डिटेल है उसमें फ्रेंड्स उसका नाम, tenth, twelfth, diploma, degree, name of the university, duration कितना है, एक साल है, तीन साल है, पाँच साल है, चार साल है, वो आप यहाँ लिखेंगे। ईयर ऑफ पासिंग क्या है और परसेंटेज क्या है, ये आप बेसिक जानकारी फिल करेंगे। आपके पास अगर कोई एक्सपीरियंस है, अगर उस पोस्ट पर रिक्वायर्ड है तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन का नाम, आपकी पोस्ट का नाम, कब से कब तक आपने काम किया, आपकी सैलरी क्या थी पर मंथ, वो आप यहाँ बता सकते हैं। नहीं है एप्लीकेबल उस पोस्ट के लिए आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर प्लेस का नाम लिखेंगे जहां से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं, डेट लिखेंगे जब आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं, सिग्नेचर करेंगे, नाम लिखेंगे और उसके बाद इसको एनवेलप में रखकर अपने डॉक्यूमेंट्स को साथ, फोटोकॉपी के साथ, और आप इसको सेंड कर देंगे दिए गए एड्रेस पर। तो फ्रेंड्स लास्ट डेट इसकी चौबीस बारह दो हज़ार बीस रहेगी। डिटेल्स जैसा मैंने कहा आपको jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कीजिए। आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कीजिए। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल एनालास। Thanks for watching.